जौसर पर समुकर्पी दिभार के तौरा इसी ताज केस कारिक्रम में मंच में उपस्तित प्रदेश सरकार में मंद्री मंदल के मेरे बरिष्ट से योगी उपमुख्य मंद्री द्वैसी केसो प्रसाद मोर्य जी से ब्रजेस पाठक जी प्रेटर्नियम संस्कृति मंत्री सिजाइबीर सिंग जी राज्य मंत्री किर्शी विभाग सरदार बल्देश सिंग उलक जी मंच परपस्तित लखनों की महापौर सिमती सुस्मा कड़गवाल जी पूर टिप्टी सीम और राज्य सभा के माने सांसद डॉक्टर दिनेश सर्मा जी राज्य सभा के माने सांसद से प्रजलाज जी माने सांसद सी संजै सेड जी मंच परपस्तित हमारे सभी सम्मानी तो जन परतन दिगन आज के समारों में सेभागी बन रहे सभी महनुभाव और विभाजन की तरास्दी को जेले भे परिवारों के सभी समानी सदसेगन और पस्तित बैन और भाईयों आज पुरा देश विभाजन की तरास्दी की स्मृति दिवस में एकत्र होकर के इध्यास के उन काले अध्यायों को उस्मन कर रहा है इध्यास क्यों एक अध्यन का विसे नहीं होता है को एक पेणा होती है गलतियों की परिमार्जन का और गौरों साली छणों से पेणा गर्ण करने का एक संकल्प होता है और विभाजन की तरास्दी हम सब को इनी बातों की और ध्याना करसित करती है आखिर क्या कारण था कि दुनिया का एक सनातन रास्ट हजारों हजार वर्सों से जो एक भारत रहा हो वह भारत पहले गुलाम हुआ बिदेशी आक्रांताओं की द्वारा यहां की प्रम्प्रा और संस्कृति को रोधा गया तोड़ा गया अप अवित्र किया गया इस देश को गुलाम बनाया गया और जब भारत ने अगणाई ली थी आजादी की लड़ाई को लेकर की देश के महान करांतिकारियों ने स्वतंतरता संग्राम सेनानियों ने जिस लड़ाई को लड़कर के देश को स्वतंतर कराने की दिसामे विदेशी हुकूमत को उखाड फेंकने के संकल्प के साथ जो लड़ाई लड़ी गई थी जब उसकी पूरता का समय आया तो विभाजन की तरास्ती का सामना इस सनातन रास्ट को करना पड़ा जो कार्य इत्यास में किसी युग में नहीं हुआ वह दुरुभाग्य से सत्ता लोलुप कॉंग्रेस की सत्ता के प्रतील अभी लिपसाने लोलुपताने तरास्ती की रूप में विभाजन की तरास्ती की रूप में हम सब के सामने प्रस्तुत कर दी और स्वतंद्र भारत को एक ऐसा नासूर दे दिया जो आज भी इस भारत में आतंगबाद की रूप में उगरबाद की रूप में अलगावबाद की रूप में लगातार को ये भारत को दंस दे रहा है कौन नहीं जानता कि अगर तद्काली इन रास नितिंग ने तृत्वा द्रड़ता का परिचे देता दुनिया के कोई ताकत इस और प्राकृतिक विभाजन को मूर्थ रूप नहीं दे पाती लेकिन द्रड़िच्छा सक्ति का भाव सत्ता लोनुप्ता एन केन प्रकारण सत्ता प्राक्त होनी चाहिए इसके ले चाहे देश को ही दौपे क्यों न लगाना पड़े और यही तो हुआ यही उन्निस सौ सेंटालिस में भी हुआ और उन्निस सौ सेंटालिस के बाद भी लगातार यही हो रहा है जब भी इन लोगों के हातों में सत्ताई इनों ने देश की कीमत पर राजनी थी की और उसकी कीमत इस देश को इस देश की भोली भाली जंता को तब भी चुकानी पड़ी थी और लगातार लंबे समय तक चुकानी पड़ी है ये विभाजन की दुर्भा के पूर्ण तरास्दी हम सब को उनी कलतियों के परिमार्जन की तरफ हमारा ध्याना कर सिद कर दी है भारत बल वुद्धिद्या सब में दुनिया का नित्रत्व करनी की सामर्थे रखता था याद करिए सोलवी सदी तक भारत का वैभोग दुनिया के अंदर अग्रणी था अगर दुनिया की जीडीपी के आप बात करते हैं तो दुनिया की अर्थविवस्ता का आदा भाग का नित्रत्व अकेले हिंदुस्तान करता था सोलवी सदी तक इतना संब्रिद भारत था और यह तब था जब कई सो वर्सों तक लगातार विदेशी आक्रांताओं के आक्रमण को यह जहल ला था और लगातार फिर किस इस्टिती में यह पहुच गया था आपने भी यह द्रिश से देखा है फोटोग्रैप के मात्यम से इस जो यहां पे भी सुषना विभाग ने तरास्दी के एक उस द्रिश से आपके सामने प्रस्तुत किये पंदर अगस्त निसौ से एक दिन पूर चोड़ागस्त निसौ से आपके सामने तरास्थ को जब विभाजन की इतरास्पी हो रही थी और पंदर अगस्त को जब देश के अंदर तकालीम प्रधान मंत्री पंडिट जवहलाल नेरू के दोरा भारत के तरंगे को पहरा करके कॉंग्रेस के नेताओं के द्वारा देश के अंदर आजादी के जश्न को मनाने का कारे क्या जा रहा था तब लाखों लोग अपनी मात्री भूमी को छोड़ने के लिए अपने परिवारों को छोड़ने के लिए मजबूर हो रहे थे किस परकार की यातना उन पर बढ़ रही थी किस परकार का दृस्य था किस परकार के मानुए अत्याचार हो रहे थे ये किसी से छुपावा नहीं और दृस्य बहुत कुछ चित्र बहुत कुछ बोल देते हैं या निदुनिया का सबसे संब्रतितम देश 1947 तक आते आते एक दलितर देश में बदल गया थे और वो द्रिश से भी आपने देखा वो द्रिश से भी आपने देखा है यह क्यों हुआ क्या इस सच नहीं कि हमारी कुछ कमजोरियों ने आकरांताओं को देश के अंदर आकरमण करने के लिए एक स्पेस दिया और जो गलतिया इत्यास के उन काले अध्यायों में हम सब के सामने कैद है क्या वही गलतिया चुनाओं के समय रासनितिक नित्रत्व देश के अंदर इस प्रकार की गलतियां रासनितिक दोलों के दवारा नहीं की जाती है यह जाती नाम पर बिभाजन की त्रास्ती तक पहुचाने की एक कथा वही है जो पहले जातियता के नाम पर होता था जातिवात के नाम पर होता था आज वही कार्य वही करते वही कारणा में राजनितिक दलों के अस्तर पर जातियता का नगन तांड़ों करके फिर उसी विभाजन की ओड़ ले जाने की कुछ से चेश्टा की जा रही है पेडाम क्या है पेडाम आप सब के सामने फिर वही है पेडाम फिर आपके सामने वही है तिथी बदली है लेकिन चेहरे बदले होंगे लेकिन घटनाओं का सुरूप उसी प्रकार का है जो 1947 में हुआ था वही तो पाकिस्तान में आज भी हो रहा है वही तो पूर्वी पाकिस्तान कहा जाने वाला आज का पंगला देश में वही तो हो रहा है उस समय तसलाख हिंदू एक साथ काटे गए थे हिंदू सिक्व सभी थे एक साथ काटे गए थे और आज भी वही आगजनी वही तोड़ फोड़ वही लूट पाट बहन और बेटियों के साथ वही अत्याचार उसी प्रकार के तरास्तवी का दृस्स से आज भी हम सब के सामने हैं और इस सब के बाबजोद इस प्रकार के कारिकर्मों को क्योवल एक उप्चारिक्ता बना करके हम लोग क्योवल अपने बात करने तक सीमित हो जाते हैं आखिर कब इत्यास की इन गलतियों से हम सबक सीखेंगे और आज मैं आप सबसे यही कहने के लिए आया हूँ हम आभारी हैं प्रधानमंतरी मोदी जी के जिन्होंने इत्यास के इन काले अध्यायों से पर्दा उठा करके देश की चंता की आँखों को खोलने का काम किया है देश का ध्याना कर सिद्किया है इत्यास कि इन गलतियों के प्रिमार जन के लिए रास्ता बनाने का एक आवहान हम सब का किया है और उसी आवहान के साथ जोड़ने के लिए मैं आप सबसे भी कहने के लिए आया हूँ कि जो द्रिश्य 1947 में वाता वही द्रिश्य तो आज बंगलादेश के अंदर हम सब को देखने को मिला डेट करोड हिंदू किस तरीके से बंगलादेश के अंदर आज चिला चिला करके अपने आपको अपने स्मित्ता को बचाने के लिए गुहार लगा रहे हैं और दुनिया के मूँ सिलेवें कथित सेकुलरिस्ट भारत के अंदर भी इनके मूँ सिलेवें एक भी सब दिन का नहीं निकला है क्योंकि उनको भै है कि अगर इन निरीक कमजोर लोगों की इस बक्स में नोने आवास निकाली इनका वोट बैंक सक जाएगा वोट बैंक की चिंता है लेकिन मानुए संबेदना इनकी मर चुकी है मानो ताके रक्सा के लिए इनके मूँ से एक भी सब्द नहीं निकलने वाला है नहीं निकलेगा क्योंकि इन्होंने आजादी के बाद लगातार उसी प्रकार की राशनीटी को प्रेदित और प्रोसाहित किया उसको लेकर कि आगे बढ़ते रहें ये लगातार बाटो राच करो की उस राशनीटी के तहदे लोग तेस के अंदर कारे करते रहें अंग्रेजों से सत्ता इन्होंने उस समय प्राप्त की ये वास्तों में भारत की सत्ता का नित्रत तो नहीं कर रहे थे बलकि अंग्रेजों के ही ब्रिटीसर के ही मानस पुत्रों के रूप में इन्होंने भारत की सत्ता को उस रूप में संचालन करना शुरू किया जैसे ब्रिटी सर इस देश के अंदर कर रही थी और आज उसी का दुस्मेणाम या देश लगातार चुकाया है अखंड इंदुस्तान चुकाया है लेकिन हमारा संकल्प है मारसी अर्विंद ने जो 1947 के पहले उत गोचना की थी आजादी की तरास्ति देश की विभाजन की तरास्ति आजादी के मिलने के बाद अक्सर नोंने इस बारे में अपनी चिंता अब्यक्त भी किया और नोंने इस बात को कहा था कि आध्यात्मिक जगत में पाकिस्तान कोई वास्तविक्ता नहीं है या तो उसका भारत में बिलाय होगा या पाकिस्तान इत्यास से समाप्त होगा हमेशा के लिए समाप्त होगा क्योंकि आध्यात्मिक जगत में जब जिसका कोई वास्तिविक अस्तित्व नहीं है उसको नश्ट ही होना है और उसकी नश्टता उसके नस्वर्ता को हमें संदे की निगाओं से नहीं देखना चाहिए हमें ये मानना चाहिए ये होगा लेकिन इसके लिए हमें भी तयार होना होगा हमें भी अपने आपको तयार करना होगा हमें अपने उन गलतियों का परिमार्चन करना पड़ेगा जिन गलतियों के कारण विदेशी आकरांताओं को भारत के अंदर घुसने भारत की पवित्र तीर थस्तलों को अपिवित्रन करने भारत की परंप्रा और संस्कृति को नश्ट करने का एक औसर जुने जिने प्राप्तु हुआ था उस प्रकार की गलतियों को वा विभाजन की जो तरास्ति तक हमें पहुचाया है वा जादिय विभाजन के रूप में छित्रे विभाजन के रूप में भासाई विभाजन के रूप में इस सभी से उभर करके हम सब को राश्ट प्रथम के भाव के साथ मिल करके कारे करना होगा भारत की आजादी इस बात के लिए हम सब का आउहान कर रही है और याद रखना भारत किवल दुनिया का सबसे बड़ा लोगतंत्र ही नहीं है ये लोगतंत्र की जन्नी भी है जितनी स्वतंदरता भारत ने अपने नागरिकों को दी है दुनिया के अंदर इस परकार की स्वतंत्रता किसी भी अपने देश में अपने नागरिकों को नहीं प्राप्त हो पाई है हम सब को अपने समिधान पर गौरब के न्भूति करनी चाहिए भारत के समिधान निर्माताओं के प्रति अपार सरदार सम्मान का भावबिक करना चाहिए हमें सरदार बलबहई बटेल के दड़ता का सम्मान करना चाहिए हमें बावा साथ डॉक्टर भीमराम बेट करके प्रति सतसत नमन करना चाहिए जिन्होंने अपनी पीड़ा को दमाने के बाद जोद भारत की एकता और खंड़ता की प्रतीक भारत की समिधान को भारत वास्यों को प्रदान किया जो समिधान आज भी हम सब का नित्रत्व करता है हमारा मार्ग दर्शन करता है और उन सभी महापुर्सों से जिनों ने भारत की सम्मिधान सवा के मात्यम से भारत को दुनिया का सबसे बड़ा सम्मिधान दिया इस सम्मिधान के मात्यम से हम सब को भारत के स्लोक तंत्र पर गौरब के अन्भूती भी करनी चाहिए और इस लोगतंत्र के साथ मिल करके कैसे हम लोगों को जो स्वतंत्रता मिली है इन स्वतंत्रता के उन नायकों के प्रति सर्धा का भाव प्यक्ते करना होगा जिन महापुरसों ने अपना सर्वस्व भारत की आजादी के लिए समर्पित करके अपने आपको बेलदान किया था आज के सौसर पर भारत फिर से अखंड भारत की सामे अक्रसर हो सके वरसर बिंदो के सपने को साकार कर सके उनकी बहुत से बाणी सच साबित हो सके इसके लिए हमें भारत को उन्निस सो सैंतालीस तक जब भारत अपनी आजादी का सताप्ती महत्सों मना रहा होगा 87.1947 में जब भारत की आजादी के 100 वर्स पूरे हो रहे होंगे उस समय एक ऐसा भारत जो विक्सित भारत होगा सक्तिसाली भारत होगा ससक्त भारत होगा उस ससक्त भारत के निर्माड के लिए प्रधान मंत्री जी ने आजादी के अम्परित महट सो के उसर पर जिन पंच प्रणों की बात की उन पंच प्रणों में सबसे महत्वपूर्ण प्रण है और वह है नाकरी कृतब्य नाकरी कृतब्य किपृति हम जिस छेतर में काम कर रहे हैं किसी भी छेतर में हो सकते हैं सासन में हो सकते हैं प्रसासन में हो सकते हैं पुलिस सेवा में हो सकते हैं ब्योसाय में हो सकते हैं युवा हो सकते हैं किसान हो सकते हैं मेलाएं हो सकती हैं समाज के किसी भी तपके में र रहा है उस सेत्र में अपने नागरिक कर्टब्यों का पालन करते वे राष्ट प्रथम के भाव के साथ उसे कारे करना होगा राष्ट प्रथम का यह भाव जब हमारे जीवन का संकल्ब बनेगा तो भारत के अंदर भारत को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनने में कोई देर नहीं लगने वाली है याद रखना पिसले दस वर्ष के अंदर भारत की प्रगति दुनिया को अचम्बित करती है दुनिया को आकर सित करती है दुनिया विबूत है भारत की तरफ आसा भरी निगाओं से देख रही है उसे विश्वास है कि भारत अगर सुरक्सित है तो विश्व मानोता सुरक्सित है और इसलिए भारत की तरफ आज के समय में दुनिया के अंदर कहीं भी कोई संकट आता है तो भारत की तरफ दुनिया देख रही है भारत की तरफ दुनिया का याकरशन हमें एक नए भारत का दर्शन कराता है प्रदान मंत्री मोधी जी के नित्रत्तों में इस नए भारत को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत के रुप में स्थापित करना और दस वर्स में आज से दस वर्स पहले भारत दुनिया की दस्वी बड़ी आर्थिक ना सकती था आद भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थ बिवस्ता बना है अगले तीन वर्स के अंदर भारत दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थ बिवस्ता बन जाएगा और हमारा प्रयास होना चीए कि 1947 होते होते भारत दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बनेगा और उस ताकत के लिए भारत के हर नाकरी को एक जुठ हो करके अपने आपसी मदवेदों को समाप्त करते वे चाती के नाम पर छेत्र के नाम पर भासा के नाम पर विभाजन करने वाले उन ताकतों से सतर्क रहते वे एक भारत स्रेश्ट भारत के बारे में सोचना होगा इफ्यास के उन गल्तियों के प्रिमारजन का एक उसर हम सब के सामने है हम फिर से इस प्रकार की गल्तियों की तरास्ती और इस प्रकार की विभाजन की तरास्ती का सामना फिर से वरतमान और भावी पीड़ी को न करना पड़े इसके लिए हम सब का संकल्प होना चाहिए जी कांग्रेस भिभाजन की स्क्रास्ति के लिए और समय समय पर देश के साथ हुई इस दोके के लिए कभी देश की चंता से माफी नहीं मंगेगी क्योंकि उनका चरितर कभी भी कि प्रकार का नहीं रहा कांग्रेस का वास्तिविक चरितर अज псих饨ाय को दी रहा है और देश के अंदर जब भी उसको उसर मिला उसने लोकतंत्र के गले को घोटने का प्रयास किया 1975 इसका उधानन है जब भी कहीं पर नागरिकों ने अपने दिकारों की बात की उसने आपस में लड़ाने का काम किया देश के अंदर भासाई विवाद देश के अंदर छेत्रिय विवाद देश के अंदर सनातन रास्त में हिंद और सिकों को आपस में लड़ाने का कारे ऐसे तमाम ऐसे पाप है इनके जिन पापों की कभी माफी नहीं दी जा सकती है और इसलिए हमें इस परकार के लोगों से साउधान रहते वे फिर कहीं भी कोई ऐसी स्थिति नाने पाए जो देश के वर्तमान और बावी पीडी के सामने इस परकार की दुरभा के फूर्ट रास्ती की स्थिति पैदा करे इसके लिए हम सब के जीवन का इस संकल्प होना चाहिए हम इसके लिए परिमारजन करने की सामें आगे वड़ सकें मैं धन्यवाद दूँगा उन वक्ताओं को जिन्हों ने अपनी बातों को यहां पर रखा और खास तोर पर सरदार निर्मल सिंग ने बहुत अच्छे डंग से उन्होंने बात भी यहां पर रखी कि तरास्दी किस प्रकार की थी हमारी लखनों की पूर मेर स्वयम उस तरास्दी का सिकार बनी थी मातर एक वरस की और दो वरस के बात उनके पिताओं ने उस कैप में मिल पाए जहां पर वे लोग उनके परिवार के लोग तरास्दी के सिकार थे किस प्रकार की तरास्दी थी बैल गाड़ी से चल ला है उनको भी पता नहीं उनका ठिकाना कहां है कहां लग से है कोई पता नहीं किस किस प्रकार की द्रिश्य थे किस प्रकार की त्रस्थियां थी वर्सात का समय नदी नालों में पानी भीषण गर्मी उमस और उस समय अपने परिवार के साथ अपनी पुर्खों की भूमी को छोड़ करके जाना उनिस स्थितियों में अपने इश्ट देव को छोड़ करके जाना किस प्रकार का द्रिश्य रहा होगा आज भी हम देख सकते हैं नंकाना साहिब में हमें गुरु नानक देजिके प्रकास परुमें वहां किर्तन का अनुमती नहीं होती है नगर कीर्तन के अनुमती नहीं मिल पाती है कोई भी आयोजन वहां करने की स्वतंतरता नहीं होती है और सिंद तो हिंद बाहुले था सिंद तो आज भी सिंदी बाहुले था का राज्य है उसे पाकिस्तान में अंदर क्यों जाने दिया गया बांगला देश की आवादी 1947 में कितनी थी और कितने हिंदू थे 22 फीस्दी हिंदू थे आज उनकी संख्या घड़ करके कितनी रह गई है आज 7 से 8 प्रस्त रह गई है उसमें भी आपने अभी एक सब्ता पहले बांगला देश के हिंदों के उस प्रदर्सन को देखा होगा जो चटगाओं में वहां के हिंदों ने किया था लाखों हिंदू जुट करके वहां पर अपनी बातों के लिए दुनिया के सामने कुहार लगा रहे थे मैं धन्यवाद दूँगा मैं अभी नंदन करूँगा उन हिंदों का जिन्होंने इस्तना साहस किया है कि पाकिस्तान के अंदर रहे करके भी उन नर्पिशासों के सामने उन्होंने अपनी प्रवहा के बगर अपनी वर्तमान और भावी प्रीडी को बचाने के लिए सड़कों पर उतर करके दुनिया को उसका बास्तिविक चेहरा दिखाया है और मज़े लगता हमारी सबकी सानवूती उन हिंतों के साथ में होनी चीए उन पीडितों के साथ होनी चीए जो बांगलादेश के अंदर अमानवी अत्याचार के सिकार वर्तमान में हो रहे हैं और मैं आप सबसे ही कहूंगा कि हमें इस मजभी उन्माद से देश को भी और दुनिया को इबचाने के लिए आवहान करना होगा और मुझे लगता है कि मजभी उन्माद एकता के माद्यम से ही रास्त होगा महरसी अर्विंदो का अखंड भारत का सपना इसका समाधान होगा आज के सौसर पर मैं विभाजन की इत्रास्ती के सिकार परिवारों के परिवार जनों के परती अपनी संबिदना बेक्त करता हूँ जिन लोगों ने अपने परिवार जनों को खोया है उस समय खोया था उन सब के परती मैं बिनम्र सरधान जलियर पित करता हूँ और विश्वास करता हूँ कि विभाजन की इत्रास्ती से हम कुछ सबक लेकर के आने वाली भावी पीडी के सामने इस प्रकार की इत्रास्ती नहोंने पाए इसके लिए संकल्पित होंगे धन्यबाद जैहिर